नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ranjit Halwai. आज मैं बनाने जा रहा हूं बाज़ार से खरीद के खाने वाला चीज़ घर पे हम बनाएंगे। तो घर बाज़ार में बेसन का खाते हैं, बेसन किस प्रकार का यूज करता है, चना बेसन का नहीं बनता है। तो आज हम मैदा और आटा, बेसन, गुड़ से हम ये रेसिपी बनाएंगे। तो आपके बीच ये वीडियो को लेकर के आए हैं और ये शुरू करते हैं ये वीडियो बनाना। ये रेसिपी के लिए आपको फर्मा नहीं चाहिए, हम हाथ से बनाएंगे, जैसे नमकीन बनाते हैं उस तरह से बनाएंगे। तो सबसे पहले इस रेसिपी का नाम है गुड़ झिलिया, जो मार्केट में बच्चा लोग को बहुत प्यारा लगता है। और गुड़ का सम, ठंडा का मौसम है, जो गुड़ का मिठाई खाने में भी अच्छा लगता है, तो ये घर में बैठे बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें लेंगे एक बॉल आटा गेहूं का। तो हम आटा इसलिए देते हैं, जो हम बिना फर्मा के बनाएंगे तो इसको जैसे नमकीन बनाते हैं उस तरह से बनाएंगे। तो इसमें हम इस बॉल से डेढ़ बॉल बेसन लेंगे। आटा इसलिए दिए, जो आटा में बेसन में तो लाग नहीं लेगा, बेल के नहीं बना सकते हैं, तो इसलिए हम आटा दिए। जो थोड़ा हम बेसन सानेंगे तो थोड़ा लाग लेगा, इसलिए हम बेसन इस्तेमाल किए हैं और स्वाद बहुत अच्छा आएगा। आप चाहे तो केवल आटा मैदा सूजी से भी बना सकते हैं, लेकिन ये मस्त बनता है बेसन का, तो इसीलिए हम ये हम चना का बेसन डेढ़ कटोरी बॉल इस्तेमाल किए हैं। और इसमें थोड़ा सा खस्ता होने के लिए हम इसमें मीठा सोडा इस्तेमाल करेंगे, बेकिंग सोडा इस्तेमाल नहीं करेंगे, खाने वाला सोडा है। तो इस चम्मच से हम एक चम्मच बेकिंग सोडा इस्तेमाल करेंगे, खाने वाला सोडा। उसी अनुसार से जितना से मीठा सोडा इस्तेमाल किए उसी अनुसार हम एक चुटकी नमक सॉल्ट इस्तेमाल करेंगे। सो वाइट हमारा वाइट नमक है और इसमें हम थोड़ा सा मोम इस्तेमाल करेंगे खस्ता होने के लिए। हम इस तरह से एक डब्बू एक चम्मच इस मोम इस्तेमाल करेंगे और इसको नॉर्मल पानी से, जैसे समोसा या नमकीन का आटा सानते हैं या खस्ता का आटा सानते हैं, कचौड़ी का, उस तरह से हम पानी दे करके हम इसको इस तरह से, पानी एक बार नहीं देना है, बेसन है, पानी ज़्यादा नहीं लेता है बेसन, तो इसलिए अच्छी तरीके से इनको गूंधेंगे। इस तरह से मिलाना है आपको। अब झिलिया को किस तरह से आकार देना है कि आप तो सोचते होंगे बिना फर्मा के झिलिया कैसे बनेगा, तो हम वो भी बताएंगे किस तरह से हम झिलिया का आकार देंगे और किस तरह से इसको हम बनेंगे। थोड़ा सा पानी और दे करके हम इसको जिस तरह से रोटी के तरह का आटा सानते हैं उससे थोड़ा हार्ड सानेंगे। बेसन लेके थोड़ा हाथ में चिपकता है, तो इसमें थोड़ा सा हम सूखा आटा या फिर थोड़ा सा रिफाइंड ले लेंगे तेल, और इसको हाथ से साफ करेंगे।
जैसे हम आपको बताए थे तेल या सूखा आटा लेंगे तो थोड़ा सा सूखा आटा एक चुटकी लेकर के इसको हम हाथ को हम क्लियर कर लेंगे और इसको अच्छी तरीके से हाथ के सहारे से इस तरह से मलेंगे, जो हमारा इसका डो तैयार हो जाएगा बढ़िया से। और हम हाथ इस तरह से हम हाथ को क्लियर कर लेंगे। इस तरह से मेरा ये आटा और बेसन जो उसका तैयार किए हैं डो तैयार हो गया। इसको तीन चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही। पाटा ले चुके हैं, इसमें थोड़ा सा सूखा आटा इस्तेमाल करेंगे या फिर तेल लगा करके, लेकिन हम आटा इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास पाटा नहीं तो घर का रोटी बेलने वाला चकला उससे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हम थोड़ा सा आटा इस्तेमाल किए हैं, इस तरह से भी फैला लिए हैं। और जो हम बेल के रखे थे उसको एक दो भाग में, एक भाग में नहीं, दो भाग में इस तरह से हम लेंगे, इस तरह से दबाएंगे और बेलन से बेलेंगे, घुमा घुमा के इस तरह से बेलेंगे। इस हिसाब से इसको हमको बेलना है। जो हमारा ब्रेड का स्लाइस है उससे थोड़ा सा पतला, ज़्यादा मोटा नहीं बेलेंगे। आप इस तरह से देख सकते हैं हम किस तरह से बेल रहे हैं। आप सोचते होंगे ये कौन गुड़झिलिया है, बन रहा है, बना रहा है। तो ये हमारा कोई आप लोग के आसान के लिए हम इस तरह से बना रहे हैं और आपको ये रेसिपी बहुत अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक हमारे लिए ज़रूर बनता है, दोस्तों में शेयर कीजिए। मार्केट में जाते हैं तो सौ डेढ़ सौ रुपये किलो मिलता है, तो ये आराम से पचास से साठ रुपये में आप घर बैठे ही एक के जी झिलिया बना सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको बेल लिए हैं और छोटा-छोटा जैसे निमकी काटते हैं इस तरह से हम काट लेंगे। ज़्यादा चौला नहीं काटेंगे, एकदम पतला स्टिक काट लेंगे इस तरह से। आपको लंबा लंबा स्टिक लग रहा होगा कि लंबा लंबा स्टिक, गुड़झिलिया लंबा लंबा स्टिक नहीं होता है, तो इसको दो से तीन भाग में हम डिवाइड कर लेंगे, जो हमारा उस प्रकार के स्टिक हो जाएगा। देखिए ये हमारा इस तरह से, इस तरह से हाथ से निकाल करके आप, आप चाहे तो इसको इस तरह से भी राउंड भी कर सकते हैं, नहीं तो आराम से तलने समय इस तरह से हम निकालेंगे। हमारा मोटाई देख लीजिए, इससे ज़्यादा मोटा नहीं कर सकते हैं, और चाहे तो इससे थोड़ा पतला भी कर सकते हैं। इस तरह से हम निकाल के सबको रख लेंगे। ये हमारा इस तरह से हम सबको बेल करके रख लिए हैं। अब फ्राई करने के लिए हम तेल चढ़ाएंगे, तो इसीलिए एक पैन चढ़ा लिए हैं। पैन में हम थोड़ा सा रिफाइन इस्तेमाल करेंगे, लगभग एक के जी रिफाइन डालेंगे इसमें हम।
और इस बात से भी आपको भी ध्यान देना है किस तरह से हमको इसको फ्राई करना है, जो सॉफ्ट और खास्तेदार बनेगा। तो ज़्यादा तेल को हीट नहीं करना है। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो इसी का छोटा सा टुकड़ा लेकर के हम देख लेंगे कि हमारा तेल का कैसा है। तो आप तोड़ करके हम थोड़ा सा इस तरह से देख देखेंगे तो हमारा तेल अभी कुछ नहीं हुआ, हल्का गुनगुना होगा तब हम छोड़ेंगे। इस तरह तेल हमारा गुनगुना हो गया है। अब इसको डाल देंगे हम। इस तरह से हम सबको इस्तेमाल करेंगे। एक बार में फ्राई नहीं होगा ये हमारा, दो बार में फ्राई होगा, थोड़ा मात्रा में है। अगर एक बार में फ्राई करेंगे तो फिर इससे बड़ा बर्तन चढ़ाइए और ज़्यादा तेल दीजिए, तब एक बार में सब फ्राई होगा। हम दो बार में इसको फ्राई कर लेंगे। ताव को एकदम लो फ्लेम में रखेंगे बस। अब इसको एक मिनट तक इसको हम होने देंगे थोड़ा सा। थोड़ा सा जब हमारा ये बेसन है तो हल्का होता ही है, तो तुरंत जल्दी ऊपर ही आ जाएगा। इस इस, इस तरह से हम छनौटे के सहारे से हम इसको सब नीचे कर लेंगे। ताव को तेज़ नहीं करना है, बस बीच बीच में इधर से उधर निकाल करके हम कर लेंगे। जब हमारा एक दूसरे में जो चिपका हुआ चिपकेगा नहीं। इसको अच्छी तरीके से हम पकने देते हैं। दो से तीन मिनट हमारा ये पकने में समय लगेगा। बस बीच बीच में हम इसको पलट देंगे, बस इस तरह से। एक आध दो टूटता भी तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम आपको बताए थे एक हर एक मिनट के बाद थोड़ा सा हम इसको हिला लेंगे, नीचे ऊपर कर लेंगे। अगर नहीं पलटेंगे एक तरफ सिज जाएगा, एक तरफ कच्चा रहेगा तो दिक्कत होगा, इसलिए हम बीच बीच में इसको चला लेना है। और अच्छी तरीके से थोड़ा सुनहरा कलर होने के लिए हम ब्राउन होगा तो हम इसको निकालेंगे। जब ये हमारा पूरा तेल में हिल रहा है तो थोड़ा सा ताव को हम तेज़ कर लेंगे। अगर नहीं करेंगे तो बेसन का अंश है तो बेसन चना खास्ता होता है, इसीलिए थोड़ा तेल ज़्यादा पी लेगा, इसलिए हम थोड़ा सा फ्लेम को तलने का भी एक कला होता है, तरीका होता है। हमारा ये देखिए थोड़ा सुनहरा कलर भुना भूरा कलर हो चुका है, तब इसको हम सब निकाल लेंगे। इस तरह से हम निकाल के इस पर रख लेंगे सबको। फिर हमारा कड़ा खस्ता हो गया। कढ़ाई चढ़ा चुके हैं, कढ़ाई में इस गिलास से एक गिलास पानी देंगे, ज़्यादा पानी नहीं देंगे। अगर ज़्यादा पानी देंगे तो फिर समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा, तो इसलिए पानी जित चाशनी हो, गुड़ का हो या चीनी का हो, तो जितना कम पानी दीजिए उतना जल्दी फास्ट चाशनी बनेगा। और गुड़ हमारा ये ढेला वाला ढेला वाला है, तो ये हमारा लगभग 500 ग्राम गुड़ है। तो इसको हम सब ढेला को छोटा छोटा टुकड़ा करके तोड़ के डालेंगे, जो हमारा जल्दी गल जाएगा।
और इसमें कुछ डालना नहीं है। अगर आपको मसाला वाला फ्लेवर लेना है तो मसाला वाला फ्लेवर में थोड़ा सा सौंफ कूट के डाल सकते हैं, अदरक का, या फिर अदरक अगर नहीं पसंद करते हैं तो अदरक का सूखा हुआ सौंठ जो होता है, सौंठ इस्तेमाल कर सकते हैं, तिल इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम नॉर्मल ही बनाते हैं। ज़्यादातर बच्चा को मसाला वाला नहीं पसंद पड़ता है तो नॉर्मल ही बनाएंगे। तो इस तरह से हम सब गुड़ को छोटा छोटा टुकड़ा कर दिए जो हमारा जल्दी गल जाएगा। और किस प्रकार के चाशनी में डालेंगे हम आपको बता देंगे। ताव को थोड़ा तेज़ कर देंगे जो हमारा गुड़ जल्दी से गल जाएगा। और गुड़ डालने के बाद हम चम्मच से मतलब किसी छनौटा से चलाएंगे। अगर चलाना छोड़ देंगे तो हमारा ताव ज़्यादा ले दोगे हमारा गुड़ जलने का डर लगता है और गलेगा नहीं, जल जाएगा। तो इसीलिए जला जला फीलिंग आएगा, तो जलाना नहीं है, इसको गलाना है। इस तरह से हम चला चला के जल्दी से गला लेंगे। ये हमारा गुड़ धीरे धीरे गल चुका है। अब थोड़ा बहुत जो है हम इसको चला के इस तरह से गला लेंगे। और एक से दो मिनट तक इसको हम जो पानी का अंश दिए हैं इसमें थोड़ा पानी हम जला लेंगे। पानी इसको पूरा जला लेना है। तो पानी तो हम इसलिए दिए कि हमारा गुड़ गुड़ गलेगा, इसलिए हम पानी दिए थे। अगर गुड़ नहीं गलेगा तो फिर पाक करेंगे कैसे, तो इसीलिए किस तरह से हमको पाकना है वो गुड़ का भी हम दिखा देंगे। जब हमारा ये गुड़ का पानी जल जाएगा तो गुड़ का सोना सोना खुशबू आने लगेगा, तो हम समझेंगे कि हमारा ये चाशनी परफेक्ट तैयार हो गया है। तो ये हमारा अभी गुड़ का पानी नहीं जला है। अब थोड़ा सा हम इसमें येलो कलर इस्तेमाल करेंगे। येलो कलर नहीं डालेंगे, केवल गुड़ पाकेंगे। गुड़ में अगर लपेट देंगे तो काला थोड़ा लगता है, इसीलिए थोड़ा सा येलो कलर इस्तेमाल करेंगे, देखने में खूबसूरत और सुंदर लगेगा। आप चाहें तो कलर नहीं भी डाल सकते हैं, कलर एकदम नाम का डालेंगे हम। बस इस तरह से लेंगे हम थोड़ा सा, हाँ, एक चुटकी से भी कम अंश खाली कलर का देना है, जो हमारा ये कलर बहुत बेहतरीन हो जाएगा। गुड़ का सोना सोना खुशबू आने लगा है, हमारा गुड़ का पूरा पानी जल गया है। और हम लगभग पानी डालने के बाद तीन चार मिनट तक पकाए थे। तो आपको भी पानी हिसाब से देना है कि पानी को जला लेना है। और हम गैस को बुता देंगे। देखिए इस तरह से पता चल जाता है, और पानी का रहता है तो उसका अंश और कलर भी मेरा गुड़ का चेंज हो गया, थोड़ा सा कलर डाल लेते हैं। तो इस हिसाब से इसको हम बुता चुके हैं। और इसी पे हम थोड़ा सा गुड़ का गर्माहट जो है इस तरह से चला चला के हम निकाल लेंगे। अगर आपको समझ में नहीं आता है कि गुड़ कैसे हुआ, इस तरह से देखेंगे हमारा तार की तरह होता होगा और सूख जाता है। तो ये हमारा गुड़ रेडी हो गया है। अब इसमें थोड़ा गैस निकालने के बाद हम डाल देंगे। एकदम ठंडाएंगे नहीं, नॉर्मल में ही डालेंगे, सुसुम सुसुम जो हमारा इसके अंदर थोड़ा सा टानेगा भी। और तो इस तरह से हम डाल देंगे और एक दूसरे से थोड़ा सा चला चला जैसे जैसे हवा लगेगा वैसे वैसे हमारा गुड़ टान भी लेगा और फरार हो जाएगा। जैसे आपका जो ये बनाते हैं, क्या बोलते हैं, गाजा, गाजा बनाते हैं उस तरह से। और देखिए हमारा ये लटपट हो रहा है, जैसे जैसे ही नॉर्मल ठंडा होगा वैसे वैसे ये हमारा फ्रेश हो जाएगा, एकदम सूखा हो जाएगा। तो इसको हम अच्छी तरीके से थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे मिलाएंगे हम, और बाज़ार से बेहतरीन गुड़ झिलिया आपके घर में बैठे हुए तैयार हो जाएगा।